हम पहुंच चुके हैं नानी के घर।
जी हाँ दोस्तों, मैं जा रही हूँ मायके लगभग एक साल के लंबे डिस्टेंस के बाद। मायके जाए बिना एक महीने तो क्या, एक साल तो क्या, एक महीने भी मैं नहीं रह पाती थी। हर महीने एक चक्कर मेरा हो ही जाता था, लेकिन इस बार ना बहुत लंबा डिस्टेंस हो रहा है। तो आज जाते हुए बिल्कुल ऐसा लग रहा है मुझे कि जैसे कोई पंछी पिंजरे से आज़ाद हुआ है। सच में भाई, बेटियों के लिए तो यही फीलिंग होती है मायके जाने के लिए, फिर चाहे कोई कुछ भी समझे। मैं जा रही हूँ अपने मायके उत्तराखंड, और जहाँ पे मेरा ससुराल है वो है उत्तराखंड और यूपी का बॉर्डर। तो यहाँ का जो मतलब वेदर है ना वो बहुत ही अच्छा रहता है और हरियाली काफ़ी ज़्यादा है। लेकिन जो पहाड़ वगैरह रहते हैं ना वो यहाँ से लगभग 10 किलोमीटर की दूरी से शुरू होते हैं, जहाँ पे मेरा मायका है। तो ये जो सारा मौसम है यहाँ आप देख सकते हो, पूरा उत्तराखंड का वेदर है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो कल आकर मैं कोई भी वीडियो नहीं बनाई थी, अभी नेक्स्ट डे हो रहा है, क्योंकि कल ना मम्मी काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो गई थी। मैं वीडियो बनाई तो थी लेकिन मैं डाली नहीं थी। मैं बनाने जा रही हूँ आज सुबह का नाश्ता अपने हाथों से। तो चलिए क्या बनाते हैं, सबसे पहले तो मम्मी से ही पूछ लेते हैं।
मम्मी क्या खाओगी नाश्ते में?
बेसन का चीला बना लेना।
चलिए बनाते हैं बेसन का चीला।
तो मम्मी को खाना है बेसन का चीला और मुझे भी बहुत पसंद है, तो सुनकर अच्छा लगा, क्योंकि ज़्यादातर या तो मम्मी पकोड़े, पकौड़ियाँ, पूड़ी, कचौड़ी यही सब बन पाती हैं जब मैं आती हूँ सुबह के नाश्ते में। लेकिन आज पहली बार उन्होंने बेसन का चीला बोला है तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, क्योंकि भाई मैं तो ज़्यादातर ना इस तरह की चीज़ें बहुत पसंद करती हूँ। तो मैंने ना एक बारीक बारीक यहाँ पे प्याज चॉप कर ली है, साथ में दो तीन हरी मिर्च भी ले ली थी जो तीखी नहीं है ज़्यादा बिल्कुल भी, क्योंकि ध्रुव भी खाएगा और भाई है घर पर छोटा वाला वो भी खाएगा, तो इसी वजह से मैं यहाँ पर उसी हिसाब से चीले बना रही हूँ। पापा चले गए हैं सुबह ही, नहीं तो आपको थोड़ा बहुत वीडियो में दिख जाते, क्योंकि सुबह ही उनका काम स्टार्ट हो रहा है। उन्होंने ठेके लेकर मतलब काम कर रहे हैं पापा इस टाइम पे, तो वो काम पे लगे हुए हैं। और यहाँ पर मैं ले ली हूँ मसाले। तो जी आज ना मायके के किचन में बहुत टाइम के बाद मैं कुछ बना रही हूँ, तो बहुत ही अच्छी सी फीलिंग आ रही है। और ये जो फीलिंग है ना वो हर लड़की के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रखती है, बहुत ही ज़्यादा, मतलब मैं कह नहीं सकती, पूरा मेंटल हेल्थ इस पे डिपेंड करता है। तो कभी-कभी ना इस तरह से फ्री होकर मायके में रहना मतलब हर किसी के नसीब में नहीं होता है। मैं काफ़ी ज़्यादा अपने आप को खुश नसीब समझती हूँ कि मुझे ये टाइम मिला, तो अच्छा लग रहा है बहुत ही। और इस बार मैं कब तक रहूँगी ये मैं अभी डिसाइड नहीं की हूँ, कितने दिन में जाऊँगी। तो चलिए अभी जब तक हूँ तब तक आपको यहाँ की वीडियो मेरी देखने मिलेंगी, मैं रेसिपी भी शूट करूँगी।
और अभी जो मेरी पुरानी मतलब सब्सक्राइबर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा सोच रही होंगी कि मेरी भाभी कहाँ पे, तो अगर आप ज़्यादा इंटरेस्टेड रहोगे तो मैं बताऊंगी, अदरवाइज़ मैं मतलब उतना ज़्यादा घर के मैटर में नहीं बोलती हूँ। चलिए जी, अभी यहाँ पे मैं चीले के लिए सारी चीज़ें ले ली हूँ। इसमें बेसन लिया है मैंने डेढ़ कप के बराबर। इसमें थोड़े थोड़े मसाले डाले हैं जिसमें अजवाइन, काला नमक, वाइट नमक, थोड़े से रेड चिली पाउडर और ब्लैक पेपर भी डाल दिया है, उससे ना स्वाद और बढ़ जाता है। तो बेसन के चीले बनाने के लिए आप बेसन के बैटर को जितना अच्छे से फेंटोगे ना, बेसन का जो चीला है उतना ही ज़्यादा अच्छा बनेगा, एकदम चिकना स्मूथ बनता है और खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो मैं यहाँ पे मम्मी पे मम्मी से बातें भी कर रही थी क्योंकि मम्मी मेरे आसपास ही खड़ी थी, तो मैं उनसे बातें भी कर रही थी और अपना यहाँ पे रेसिपी भी बना रही हूँ। तो बहुत ही अच्छी फीलिंग आ रही है, मैं बार बार आप सभी से कह रही हूँ। तो नहा धो ली थी मैं अच्छे से, मैंने अपना योगा एक्सरसाइज वगैरह सब कर लिया था, उसके बाद मैं नाश्ता बना रही हूँ। तो चलिए फटाफट से चीले बनाते हैं, उसके बाद लंच भी बनेगा। तो लंच में मामा पूछ रही थी क्या खाओगे, लेकिन मुझे दिख गई थी तोरी, तो मैंने कहा तोरी बनाऊँगी। लेकिन मम्मी ने जैसी मैं नाश्ता करके निपटी ना तैसे ही मम्मी ने खाना बनाना स्टार्ट कर दिया और उन्होंने ही तोरी की सब्ज़ी और सोया बड़ी डालकर दोपहर में बनाई थी। उसके बाद जो भी कोई रेसिपी अगर मैं शूट करूँगी बनाऊँगी तो वो आप सबके साथ ज़रूर से शेयर करूँगी। आप लोग बस कंटिन्यू मेरे वीडियोस पर बने रहिएगा और वीडियो को ढेर सारा प्यार दीजिएगा दोस्तों। तो यहाँ पे चीले का जो बैटर है वो बनकर तैयार हो गया है। तो यहाँ पर मैंने लिया है लोहे का तवा। वैसे तो नॉनस्टिक पे ही मैं ज़्यादातर बनाती हूँ घर पर, आज पहली बार रोटी वाले तवे पे बना रही हूँ तो थोड़ा सा मुझे ना अच्छा नहीं लग रहा था, मतलब कहीं ये चिपक ना जाए, सारी मेहनत मेरी बर्बाद ना हो जाए, इसी वजह से। फिर मैं मम्मी से पूछी कि इस पे बन भी जाएंगे या नहीं बनेंगे, तो मम्मी कह रही थी कि मैं बनाती हूँ बन जाएंगे, बस थोड़ा सा नीचे से ऑयल लगा देना। तवा जो है ना वो अच्छे से मंजा हुआ था, इसी वजह से बन रहे थे इस पर। लेकिन जो पहला चीला था उसका मुझे अंदाज़ा ही नहीं लगा कि उसको कब पलटना है कब नहीं पलटना है, क्योंकि मैं थोड़ा सा यहाँ पे अनकंफर्टेबल हो रही थी, तो वो नीचे से ज़्यादा पक गया था। फिर उसके बाद ना मैंने दूसरी साइड से इस पर ऑयल लगाया और चीले को अच्छे से पका लिया। तो कम्प्लीटली एक चीला मेरा बन गया था लोहे वाले तवे पे, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। लेकिन उसके बाद जब मैं बनाई ना चीला दूसरा वाला, बहुत ही अच्छा बना था, एकदम चिकना स्मूथ बना था और बिल्कुल भी नहीं चिपका था। तो बस जो लोहे का तवा है ना उसको आपको अच्छे से क्लीन करने की ज़रूरत होती है, बाकी चीले बहुत अच्छे बनते हैं लोहे वाले तवे पे भी। और इधर मैं चाय भी बना दी थी हाथों हाथ ही, तो मम्मी और मेरे लिए ही चाय बन रही है, बाकी लोग सब पी चुके थे पहले ही, उनको बनाकर दे दी थी। पापा को मैं सुबह ही दो पराठे और चाय बना दी थी, साथ में जो मतलब चीज़ वगैरह मैं लेकर आई थी, समोसे मिठाई, वो पापा ने खा लिए थे सुबह के नाश्ते में, वो फिर वो अपने काम पर चले गए थे।
अब पापा दोपहर को आएंगे खाना खाने, तब तक हम बना लेंगे। चलिए सुबह का नाश्ता बन गया है और अब टेस्ट कराते हैं मम्मी को कि चीले कैसे बने हैं। और आप सबको भी अगर पसंद है नाश्ता ये तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए और आइएगा ज़रूर खाने के लिए उत्तराखंड कभी ना कभी मेरे हाथ के चीले। चलिए जी अभी सुबह का नाश्ता कर लेते हैं, भयंकर वाली भूख लगी हुई है तो बिल्कुल भी सब्र नहीं हो रहा था। मम्मी थोड़ा सा अनकंफर्टेबल होती हैं कैमरे के सामने, उन्हें अच्छे से नहीं पता होता है कि कैसे बात करनी होती है, क्योंकि वो जब मैं आती हूँ तभी कैमरे के सामने होती हैं, अदरवाइज़ यहाँ पे कोई ब्लॉगिंग नहीं करता है। तो चलिए अभी हम नाश्ता कर रहे हैं, मम्मी को चीले बहुत पसंद आए हैं। आप सभी से मिलूँगी और नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.